हेलो टू ऑल, आप सभी का फिर स्वागत है एक बार ready_to_learn में। और फ्रेंड, ये जो वीडियो मैंने बनाई है आज वो है आपकी यूपी बीएड counselling 2020 के ऊपर। और जैसे आपको पता है कि काउंसलिंग की जो शेड्यूल थी वो बार बार चेंजेस होती रहती थी उसमें, है ना, क्योंकि कॉलेज जो तो आपके ग्रेजुएशन लेवल में जो बच्चे पढ़ रहे थे उनकी मार्कशीट नहीं मिल रही थी, तो इसलिए वो एलिजिबल नहीं थे काउंसलिंग के लिए, तो इसलिए डेट बढ़ती जा रही थी। लेकिन 19 November 2020 की फाइनल कर दी गई है डेट, इसके बाद कोई काउंसलिंग में चेंजेस नहीं होगी। और अब न्यू काउंसलिंग शेड्यूल का, न्यू काउंसलिंग शेड्यूल आ चुका है लखनऊ यूनिवर्सिटी द्वारा, वेबसाइट पे पड़ा है, मैं official website आपको लिंक दे दूंगा। बाकी मैंने जो, जो रैंक वाइज जो आई न्यू शेड्यूल उसका भी pdf मैं दूंगा लिंक में, है ना, लिंक के तौर में और डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो चलिए मैं इस वीडियो में आपको बताता हूं कि कैसे आपको चेक करना है कि आपकी रैंक कितनी है और आपको किस दिन आपको काउंसलिंग करानी है अपनी एडमिशन के लिए, ठीक है। तो इससे पहले बता दूं, अगर आपको यूपी बीएड से संबंधित कुछ भी अगर जानकारी लेनी हो, मैंने सबकी वीडियो डाल रखी है अपने चैनल पर आ, और उनका मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से चेक कर सकते हैं। जैसे कि आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी काउंसलिंग के दौरान या एडमिशन के वक्त, ये काउंसलिंग प्रोसीजर कैसा है, कैसे करवानी है हमें, वो सारी आपको डिटेल मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, मैं दिखा देता हूँ आपको न्यू काउंसलिंग के शेड्यूल के, है ना। तो जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे सिंपली यहाँ पे, अ, जारी कर दी गई है जो लिस्ट, इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी रे-, स्टेट रैंक दी हुई है फ्रॉम और फिर टू तक, यानी कि है ना। उसी तरह से देखिए यहाँ से 1 से 50,000 तक है, फिर 50,000 से 1,40,000, फिर 1,40,000 से 2,40,000, उसके बाद एस ऑन ऐसी तरह दी हुई है, ठीक है। तो आपकी स्टार्ट कब से होनी है आप यहाँ देख सकते हैं, आपकी 19 नंबर से ये स्टार्टिंग है यहाँ पे। और 19 नंबर से किसको करानी है, जिसको हम लोग फेज़ 1 बोल रहे हैं, ये करवानी है जिनकी रैंक स्टेट रैंक एक, एक से 50,000 के बीच में है, उनको 19 तारीख से काउंसलिंग करानी है। और ये उनको अपना एडमिशन, अ, कराने तक का कितना समय है, 27 नवंबर तक है। 19 तारीख को आप रजिस्ट्रेशन करेंगे और फिर अपना या 20 में करिए, और फिर चॉइस फिलिंग भी करनी है आपको। उसके बाद चॉइस फिल करने के बाद आपको अगर जो आपने चॉइस किया है कॉलेज वो आपको अलॉट हो जाएगा। उसके बाद आप पैसे जमा करने हैं, फ़ी पे करनी है, और आपको फिर कंफर्मेशन पे, अ, फीस पेमेंट, फ़ी पेमेंट के बाद कंफर्मेशन स्लिप डाउनलोड कर लेनी है। तो ये थी आपकी जिनकी रैंक 1 से 50,000 तक है उनका शेड्यूल है ये। और बता दूं मैं इसमें आप जितने मैक्सिमम से मैक्सिमम इसमें कॉलेज का अपना कह सकते हैं कि फील कर रहे हैं, चॉइस फील करें, ज़्यादा से ज़्यादा जो कॉलेज फील करेंगे तो आपको चांसेस हैं कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि आपकी रैंक अच्छी आई हुई है। तो इसलिए कॉलेज चूज़ करें, ये नहीं कि 10-15 कर लिए, आपको जितने हो सके मैक्सिमम से मैक्सिमम कर रहे हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में देखिए फिर उनकी बारी आएगी जिनकी रैंक 50,000 से 1,40,000 है। इसमें फेज़ 2 की काउंसलिंग होगी। इनकी ये रजिस्ट्रेशन कब से करेंगे लोग, ये करेंगे 24 नवंबर से करेंगे, और 24 नवंबर से इनको रजिस्ट्रेशन करना है, है ना। और इसके बाद इनको फिर चॉइस फिल कर देना है और 1 दिसंबर तक इन्हें कंप्लीट कर लेनी है। ये फेज़ 2 वाले हैं, यानी कि जिनके रैंक है 50,001 से 1,40,000 के बीच में है, ठीक है। इसी तरीके से, अ, इनकी बात आपका होता है जिनकी रैंक 1,40,000 से ऊपर और 2,40,000 के बीच में आती है, उनको कब से करवानी है, उनको आपका बेसिकली करवानी है, यहाँ देख सकते हैं 29 नवंबर से, है ना, सामने देख सकते हैं डेट। तो उनतीस नवंबर से इनको करवानी है जिनकी रैंक एक लाख चालीस हज़ार से और दो लाख चालीस हज़ार के बीच में है। फिर नेक्स्ट इसी तरीके से आपका बनता है जिनकी दो लाख चालीस हज़ार और टिल एंड तक है, तो उनको कब करवाना है, उनको कराना है चार दिसंबर से, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक इसी इसके बाद क्या होता है, Pool counselling होगी। ये आपके चार फेजेस हो गए। उसके बाद आती है कि Pool counselling. तो Pool counselling मैंने बताया है कि Pool counselling होती क्या है, इसकी ये पूरी डिटेल देख सकते हैं, लिंक में दिया है मैंने, है ना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और Pool counselling बेसिकली इसमें जो बच्चे मान लीजिए इन चारों फेज़ में बच गए हैं जो, है ना, तो उनको एक और मौका देगी बेसिकली काउंसलिंग के लिए, तो वो Pool counselling में टेक पार्टिसिपेट करेंगे। अब वो करेंगे कब से, वो करेंगे आपका यहाँ पे देख सकते हैं तेरह तारीख से, यानी तेरह दिसंबर से उनको मौका मिलेगा। सारा डेटा एक बार कलेक्ट हो जाएगा कि हाँ आपने, आप इन रैंक में आ रहे थे बट आपने किसी कारणवश नहीं करा पाई काउंसलिंग, तो आपको चांस दिया जाएगा। उसके बाद क्या है कि बचे हुए जो हैं, मान लीजिए सीटें फिर भी बचती हैं, तो आप डायरेक्ट जो है एडमिशन ले सकते हैं, और वो आपका यहाँ देख सकते हैं बची हुई सीटों के बाद। और ये कब ले सकते हैं डायरेक्ट, डायरेक्ट आप लेंगे यहाँ पे इक्कीस दिसंबर के बाद फिर से आपको मिल जाएगा। डेटा बचा हुआ है किस कॉलेज में कितनी सीट है आप देख सकते हैं वहाँ से, फिर वहाँ से डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। तो फ्रेंड ये थी आपकी काउंसलिंग की शेड्यूल जो नई जारी कर दी गई है लखनऊ यूनिवर्सिटी द्वारा। और आपको इसमें कुछ प्रॉब्लम होगी तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं इसमें आपका सोल्यूशन ज़रूर बताऊंगा। और ये मैं आपका इस का इसका pdf counselling का दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक, आप वहां से इसको डाउनलोड करके अपनी रैंक के अनुसार आप इसको देख सकते हैं अच्छे से। तो चलिए ठीक है फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें ज़रूर, ताकि जो भी इन्फॉर्मेशन आने वाली है यूपी बीएड संबंधित वो आपको इस पर मिल जाए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।